हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel next study point में। आज है चार जून और चार जून 2020 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे वो हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और साथ ही साथ यानी कि कल के क्वेश्चन जो तीन तारीख के हैं वो क्वेश्चन हमने नहीं किए कुछ कारणवश, तो उसको भी हम तीन जून के भी करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन है वो हम आज इस वीडियो में करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, करंट अफेयर के इस क्लास में मैं जितने भी क्वेश्चन कर रहा हूँ उन क्वेश्चन से आप एक नोटबुक में नोट कर लिया करना, ठीक है। और इन करंट अफेयर से रिलेटेड फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। और साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगे तो like share press the bell icon दबाना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए चैंपियंस पोर्टल का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा हाल ही में एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए चैंपियंस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। ठीक है, अब यह चैंपियंस पोर्टल क्या है? चैंपियंस का मतलब एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए, आउटपुट और राष्ट्रीय शक्ति बढ़ाने के लिए आधुनिक प्रक्रिया का निर्माण किया गया और सामंजस्य को पूर्ण अनुप्रयोग किया जाएगा। ठीक है, एमएसएमई में जो चैंपियंस पोर्टल है उसका मीन्स ये रखा गया है कि एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए, आउटपुट और राष्ट्रीय शक्ति बढ़ाने के लिए आधुनिक प्रक्रिया का निर्माण किया जाएगा और साथ ही साथ सामंजस्य पूर्ण अनुप्रयोग किया जाएगा। ठीक है, और पोर्टल जो है उस पोर्टल में जितनी भी एमएसएमई की जितनी भी समस्याएं हैं उस पोर्टल के थ्रू एमएसएमई की समस्याओं को हल करने के लक्ष्य रखा गया, जिनमें वित्त, कच्चे माल, श्रम नियामक अनुमति आदि शामिल है। ठीक है दोस्तों, इन सभी पर इस पर चर्चा की जाएगी और जितनी भी इनमें समस्या आती है एमएसएमई में उनको इस चैंपियंस पोर्टल के थ्रू इन समस्याओं को सोल्व किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये है चैंपियंस। इस चैंपियंस में भी कुछ ऐसे वर्ड है जो आने वाले एग्जामों में पूछे भी जा सकते हैं। ठीक है, चैंपियंस भी अपने आप में एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है क्योंकि चैंपियंस की फुल फॉर्म एग्जामों में पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, चैंपियंस का जो सी है, सी मीन हो जाएगा creation and harmonious application of modern process of increasing the output and N से हो जाएगा नेशनल एंड एस से हो जाएगा स्ट्रेंथ। ठीक है, तो इसको आप एक नोटबुक में नोट कर लेना। ठीक है, और इसको दो से चार बार रिवीजन करना हर एक पर डे में, तो ये आपको याद रह जाएगी। ठीक है, इसमें से कुछ भी एम का मीन क्या पूछ क्या होगा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चैंपियंस में एस का मीन क्या होगा, आई का मीन क्या होगा, पी का फुल फॉर्म क्या होता है। चैंपियंस हाल ही में जो चैंपियंस नरेंद्र मोदी जी द्वारा लॉन्च किया गया है एमएसएमई के लिए, उसमें ए का फुल फॉर्म क्या होता है, या फिर एच का फुल फॉर्म क्या होता है, या फिर सी का फुल फॉर्म क्या होता है। यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना है। ठीक है दोस्तों, तो आने वाली एग्जामों की आप बेहतर से तैयारी कर सके इसलिए इनको आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेना, ताकि जब भी एग्जाम आए तब आप इनका रिवीजन करके आराम से वहाँ पे सोल्व कर सको। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस कब मनाया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 2 जून को हाल ही में तेलंगाना राज्य की स्थापना दिवस मनाया गया है। ठीक है, ये है तेलंगाना, तेलंगाना जिसकी राजधानी हैदराबाद है। ठीक है दोस्तों, तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना की स्थापना 2 जून 2014 को हुई थी और ये हैदराबाद से अलग होकर, सॉरी दोस्तों, ये आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना। ठीक है, तेलंगाना किससे अलग हुआ? आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना। इन दोनों की, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के वर्तमान में अभी राजधानी हैदराबाद है, लेकिन तेलंगाना की तो राजधानी हैदराबाद ही रहेगी और आने वाले 2024 यानी कि सन 2024 में आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती हो जाएगी। ठीक है, लेकिन अभी दोनों की हैदराबाद ही है। आंध्र प्रदेश की राजधानी प्रस्तावित चल रही है। ठीक है, जो 2 जून 2014 का जो प्रस्ताव घोषणा की गई थी कि तेलंगाना एक अलग राज्य बना है, उस समय यह प्रस्ताव था कि सन 2024 में तक, सन दो हज़ार, सॉरी दोस्तों, सन 2024 तक आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद रहेगी। उसके बाद सन 2024 के बाद आंध्र प्रदेश की अपनी राजधानी अमरावती रहेगी। ठीक है, अब नया राज्य बना था तब तेलंगाना का जो स्टेट के हिसाब से स्टेप बाय स्टेप तेलंगाना का जो उनतीसवां राज्य था। ठीक है, तेलंगाना का स्थान, स्थान कौन सा था? उनतीसवां राज्य, जब तेलंगाना राज्य बना था। लेकिन अभी हाल ही में भारत में 28 राज्य ही है, क्योंकि जम्मू कश्मीर जो है वो एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। जब इसकी स्थापना हुई थी हैदराबाद तेलंगाना की, उस समय जो जम्मू कश्मीर है वो एक राज्य में गिनाया जाता था। ठीक है, लेकिन अब वो एक केंद्र शासित बन गया है जम्मू कश्मीर, तो इसलिए अभी वर्तमान में जो है भारत में 28 राज्य है। लेकिन जब स्थापना हुई थी तब तेलंगाना का स्थान उनतीसवां स्थान था। ठीक है, तेलंगाना की जो वर्तमान में, सॉरी दोस्तों, तेलंगाना के जो प्रथम मुख्यमंत्री थे वो थे चंद्रशेखर राव। ठीक है, और तेलंगाना के प्रथम जो राज्यपाल थे, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि हाल ही में जो, जो लास्ट में जो राज्य बनता है उससे अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो प्रथम जो था वो मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव थे। ठीक है, और वर्तमान में प्रथम जो, सॉरी दोस्तों, प्रथम जो राज्यपाल है वो ए एस एल नरसिम्हा है। वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है वो है चंद्रशेखर राव। यानी कि अभी फिर से जब चुनाव हुए, चुनाव हुए तब चंद्रशेखर राव और अभी वर्तमान में राज्यपाल तमिलसाई सौंदर्य। ठीक है, तो अभी इनके दूसरे नंबर के जो राज्यपाल हैं तेलंगाना राज्य के वो है तमिलसाई सौंदर्य। ठीक है, इससे पहले ए एस एल नरसिम्हा था। ठीक है, इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन पर बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद अब्दुल मन्ना। मोहम्मद अब्दुल मन्ना जी द्वारा कोविड नाइन्टीन पर बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक लिखी गई है। ठीक है दोस्तों, ये है बिहाइंड द नामक मास्क। ठीक है, बिहाइंड द मास्क.
बिहाइंड द मास्क इस पुस्तक का नाम है, जिस किसके द्वारा लिखी गई है? मोहम्मद अब्दुल मन्ना द्वारा, मोहम्मद अब्दुल मन्ना द्वारा लिखी गई। इसमें कोविड नाइन्टीन के चलते, कोविड नाइन्टीन की जो बीमारी है, जो महामारी चल रही है, इसका जो उद्गम उत्पन्न कहाँ से हुई, कितनी महामारी फैली है, कितने देशों में क्या हुआ क्या नहीं, ये सब इस जितने भी क्वेश्चन बनते हैं कोविड नाइन्टीन से जुड़े हुए, वो इस पुस्तक में इन्होंने अपनी पुस्तक मोहम्मद अब्दुल मन्ना जी द्वारा जो पुस्तक लिखी गई वो इन क्वेश्चनों के आंसर इनमें मिल सकते हैं। ठीक है, इन्होंने बताया गया है कि कैसे क्या कोविड नाइन्टीन इसका नाम रखा गया है और कोविड नाइन्टीन क्यों रखा गया है, इसकी शुरुआत उत्पत्ति कहाँ से हुई है और क्या क्या हुआ, सब इसके बारे में बताया गया है। ठीक है, तो इसके राइटर कौन हो जाएंगे? मोहम्मद अब्दुल मन्ना। और ये बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है और इन राइटर का नाम आपको जरूर याद रखना पड़ेगा, मोहम्मद अब्दुल मन्ना, जो आने वाली हर एग्जामों में पूछे पूछा जाएगा। अगला जो क्वेश्चन बनता है, खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किरण रिजिजू। किरण रिजिजू अभी हाल ही में हमारे खेल मंत्री है किरण रिजिजू, इन्हीं के द्वारा खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। ठीक है दोस्तों, इस पाठशाला में खेलो इंडिया की जो पाठशाला है, इस पाठशाला में जो जितने भी खिलाड़ी रहते हैं, जैसे कि जो नेशनल और इंटरनेशनल के खिलाड़ी हैं, वो खिलाड़ी जो डेली अभी ट्रेनिंग के लिए कहाँ ग्राउंड जाते हैं, ठीक है, अपनी अकेडमी जो ज्वाइन कर, कर रखी थी, ठीक है, लेकिन अभी कोविड नाइन्टीन के चलते सब बंद है, ठीक है, अकेडमी वगैरह सब बंद है, तो उनको ट्रेनिंग के लिए अच्छे से अच्छे मार्गदर्शन के लिए ये खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम चालू किया गया है, ताकि उनकी जो ट्रेनिंग की जो है और उनकी जो भी समस्या है वो उनको सॉल्व किया जाए। तो ये अभी हाल ही में किरण रिजिजू द्वारा, जो हाल ही में खेल खेल मंत्री है किरण रिजिजू, उन उन्हीं के द्वारा ये उद्घाटन किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ए ई एस I का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इस किसे बनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संजीव गुरेटिया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संजीव गुरेटिया इसका राइट आंसर है। ए ई एस I ये एक एरोनोलिक एरोनोटिकल, ठीक है, एरोनोटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया। ठीक है दोस्तों, जिसके वर्तमान में अध्यक्ष संजीव गुरेटिया हो जाएंगे। ठीक है, अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? संजीव गुरेटिया। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन पर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला, किसने सोडार नामक सोशल डिस्टेंसिंग ऐप लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो सोडार नामक डिस्टेंसिंग नामक ऐप जो है वो लॉन्च किया गया है गूगल द्वारा। ठीक है दोस्तों, गूगल के द्वारा सोडार नामक सोशल डिस्टेंसिंग ऐप लॉन्च किया गया है। ठीक है दोस्तों, अभी जितने भी ऐप और ये है इनको मैं कोरोना वायरस का जो अलग से वीडियो बना रहा हूँ उस पर डिटेल में, और साथ ही साथ अलग जो सेपरेट जैसे कि ऐप ऐप है वो अलग, जितने भी फीचर लॉन्च किए गए वो अलग, सभी इनके जितने भी वेबसाइट लॉन्च हो रही है वो अलग बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने शराब पर अतिरिक्त शुल्क लगाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पंजाब। पंजाब की राज्य सरकार द्वारा शराब पर अतिरिक्त शुल्क लगाया गया है। ये शुल्क जो शराब के अतिरिक्त उत्पाद है उस पर लगाया गया है, ठीक है दोस्तों। और ये पंजाब की राज्य सरकार द्वारा दो रुपये से पचास रुपये तक का उत्पाद शुल्क लगाया गया है, ठीक है। और जब इसका ये फंड इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है, जब ये बहुत ही मात्रा में शुल्क इकट्ठा हो जाएगा तब इसे कोविड पर यूज़ किया जाएगा, ठीक है। कोविड पर, कोविड की महामारी जो चल रही है उस पर जहाँ पर भी इनको लगेगा राज्य की सरकार द्वारा, वहाँ पर कोविड नाइन्टीन पर इसे यूज़ किया जाएगा, इसलिए इसे शराब पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लगाया गया है और ये पंजाब की राज्य सरकार द्वारा लगाया गया है। तो पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। यहाँ के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है वो है कैप्टन अरविंदर सिंह और वर्तमान में यहाँ के जो राज्यपाल है वो है बीपी सिंह बदनौर, ठीक है दोस्तों। पंजाब की राज्य सरकार द्वारा ये हाल ही में शराब पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लगाया गया है, ठीक है। और इससे जितना भी पैसा या अमाउंट इकट्ठा होगा उसे कोविड नाइन्टीन पर यूज़ किया जाएगा, ठीक है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन पर उसका यूज़ किया जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है, लाइफ सेविंग तकनीकी की समान सुनिश्चित, समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए किसने सी टैप लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा। डब्ल्यू एच ओ द्वारा हाल ही में लाइफ सेविंग तकनीकी की समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए सी टैप लॉन्च किया है। इसके द्वारा क्या होगा दोस्तों, जैसे अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के चलते महामारी चल रही है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की महामारी चल रही है, तो दुनिया में जब भी कोई बीमारी या महामारी फैलती है तो उससे रिलेटेड जितनी भी दवाइयाँ बनाई जाती है, ठीक है, उन दवाइयों को सभी देशों में समान रूप से पहुंचाने के लिए ये एक पहल शुरू की गई है ना, सी टैप लॉन्च किया गया है, जिसके थ्रू हर एक देश में जब कोई बीमारी या महामारी फैलती है तो हर एक देशों में ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा सुनिश्चित किया गया है कि हर एक देशों में उससे रिलेटेड जब दवाई बन जाएगी तो उस दवाई को हर एक देशों में पहुंचाने की योजना है, ठीक है। तो ये योजना अब डब्ल्यू एच ओ द्वारा लॉन्च की गई है, सी टैप योजना। तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में, जिसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी, ठीक है दोस्तों, 7 अप्रैल 1948 को। और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष है टेड्रोस अधानोम है, टेड्रोस अधानोम, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए किस शहर में पहला आइसोलेशन कोच लगाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि दिल्ली इसका राइट आंसर है। रेलवे ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए दिल्ली शहर में पहला आइसोलेशन कोच लगाया गया है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई विकसित की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि डीआरडीओ द्वारा। डीआरडीओ द्वारा हाल ही में अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई विकसित की गई है, ठीक है दोस्तों। इसमें जो अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई है ये डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई। तो बात कर लीजिए डीआरडीओ की, जिसका फुल फॉर्म होता है defence research development and organisation. ठीक है दोस्तों, रक्षा और अनुसंधान विकास। ठीक है, रक्षा और अनुसंधान विकास, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। ठीक है दोस्तों, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कोरोना वायरस से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों को आप एक जगह नोट कर लिया करना, ताकि जब भी एग्जाम आए तो आप उसको हर जगह पढ़ने के बजाय एक ही जगह पढ़े, ताकि वो तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एग्जामों में पूछे ही जाने हैं। ठीक है, तो अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई जो है वो डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई है। अगला जो क्वेश्चन है, हवाई यात्रा के लिए किस आईआईटी के छात्रों ने संपर्क रहित मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गुवाहाटी। गुवाहाटी इसका राइट आंसर है। आईआईटी गुवाहाटी द्वारा हाल ही में हवाई यात्रा के लिए छात्रों ने, वहाँ के जो आईआईटी के छात्र हैं उन्होंने संपर्क रहित मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया है। ठीक है, ये जो दोस्तों हवाई यात्रा के दौरान जितने भी वहाँ की जो प्रोसेस होती है उन प्रोसेस के द्वारा अधिक से अधिक सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाए, कोरोना वायरस के चलते अधिक से अधिक सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाए और कोरोना वायरस को फैलने से कम किया जाए, इसलिए आईआईटी गुवाहाटी के छात्रों ने संपर्क रहित मोबाइल एप्लीकेशन को विकसित किया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस राज्य सरकार ने अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट के फोन का ऐलान किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये क्या है, केरल। केरल की राज्य सरकार द्वारा अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट के फोन का ऐलान किया है। अब इस के फोन में क्या होगा दोस्तों, गरीबों को फ्री इंटरनेट सुविधा दी जाएगी। ठीक है, इस के फोन जो मोबाइल जो महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, ऐलान किया गया है, इसके थ्रू जो गरीब है उनको फ्री इंटरनेट इंटरनेट सुविधा देने की घोषणा की गई है। ये घोषणा केरल की राज्य सरकार द्वारा की गई। केरल जिसके राजधानी तिरुवनंतपुरम है। ठीक है, केरल की राजधानी क्या है दोस्तों? तिरुवनंतपुरम। यहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन है। ठीक है, और यहाँ के वर्तमान में जो गवर्नर यानी कि राज्यपाल आरिफ मोहम्मद है। ठीक है, आरिफ मोहम्मद है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अस्पतालों में खाली पड़े बेड यानी कि बेड जो रहते हैं का पता लगाने के लिए एक ऐप का लॉन्च किया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि दिल्ली। दिल्ली की जो राज्य सरकार है उन्होंने अपने अस्पतालों में खाली पड़े बेड का पता लगाने के लिए एक ऐप का लॉन्च किया है। ठीक है, तो ये दिल्ली की राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, जैसे अभी कोरोना के चलते हर एक हॉस्पिटल फुल रहता है, है नहीं, ठीक है दोस्तों, जो कोरोना के चलते अस्पतालों में बेड कितने खाली है कितने नहीं, इसकी जानकारी उस ऐप के थ्रू पता चल सकती है, ठीक है। तो ये ऐप दिल्ली की राज्य सरकार द्वारा लॉन्च की गई है, जिसके सहायता से अस्पतालों में खाली पड़े बेड की जांच की जा सकती है, ठीक है, कि कितने खाली है और कितने नहीं, हॉस्पिटल में फुल है या हॉस्पिटल में जा सकते हैं नहीं जा सकते, उस ऐप के थ्रू ही पता चल जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है, किस भारतीय महिला खिलाड़ी यानी कि क्रिकेटर को अर्जुन पुरस्कार, किस भारतीय महिला क्रिकेटर को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दीप्ति शर्मा। अभी हाल ही में दीप्ति शर्मा जी को भारतीय महिला क्रिकेटर है जिनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। अब अर्जुन पुरस्कार जिसकी स्थापना 1961 में हुई थी, ठीक है दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1961 में, जिसमें इस पुरस्कार में 5 लाख रुपए प्लस एक अर्जुन पुरस्कार जो अर्जुन की स्टेचू दी जाएगी, ठीक है, और साथ ही साथ एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ठीक है। और अर्जुन पुरस्कार की स्थापना ये 1961 में हुई थी, ठीक है। और भारतीय महिला क्रिकेटर खिलाड़ी है दीप्ति शर्मा, जिसे हाल ही में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन जो बन रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला, राष्ट्रीय कैरियर सेवा पोर्टल किस मंत्रालय ने शुरू की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय कैरियर सेवा पोर्टल लॉन्च किया गया है, ठीक है दोस्तों। इसमें जो युवा हो, युवा जो युवा लोग हैं, उन युवाओं को रोजगार के लिए कौशल प्रशिक्षण देने की सुविधा दी जाएगी, ठीक है। कौशल प्रशिक्षण देने के लिए इस राष्ट्रीय कैरियर सेवा पोर्टल को लॉन्च किया गया है, ठीक है। और ये किया गया है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा। चलते हैं, और जो अभी हाल ही में श्रम एवं रोजगार मंत्रालय है वो संदीप गंगवाल है, ठीक है। संदीप गंगवाल जी ने इस राष्ट्रीय कैरियर सेवा पोर्टल को लॉन्च किया गया है। अगला जो क्वेश्चन बनता है, किस राज्य सरकार ने कोरोना वायरस के खिलाफ एक महीने की जागरूकता अभियान शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। पंजाब की जो राज्य सरकार है उसने अभी हाल ही में, पंजाब की राज्य सरकार द्वारा अभी हाल ही में एक महीने का जागरूकता अभियान, यानी कि कोरोना वायरस के जागरूकता, कोरोना वायरस के खिलाफ एक महीने का जागरूकता अभियान शुरू कर दिया गया है, ठीक है। और पंजाब के बारे में अभी मैंने आपको बताया है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है, IIFL finance का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रोहित शर्मा। रोहित शर्मा को हाल ही में IIFL finance का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। IIFL जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी, ठीक है, जिसका मुख्यालय अभी हाल ही में मुंबई में है और इसके वर्तमान में अभी चेयरमैन यानी अध्यक्ष है बालाजी बालाजी बास वासुदेवन, ठीक है, बालाजी वासुदेवन इनका नाम है, जो अभी हाल ही में अध्यक्ष हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक है दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन रहा है इस क्लास का। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबा देना, ताकि आने वाली जितनी भी क्लासें हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।